महादेवाय नमः। संपूर्ण संस्कृत व्याकरण तिरालीस के सन्धि प्रकरण बयालीस बारहवें अध्याय के में आज हम स्वर अच संधि स्वर संधि तालिका को देखेंगे।
चलो।
यण संधि। आप जब स्वर संधि पढ़ रहे हैं तो उसमें आप जानते हैं कि मुख्य रूप से पांच संधियां होती हैं: दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि, यण संधि और अयादि संधि, जिसमें आज हम दो तालिकाओं पर चर्चा पर चर्चा करेंगे, यण संधि और अयादि संधि में। यण संधि का सूत्र है इको यणचि, इक इको यणचि। इक के बाद, इक प्रत्याहार के बाद अच प्रत्याहार आए तो यण हो जाता है। ई के बाद अच आए, अच में ध्यान देना है कि असमान स्वर हो, अच को स्वर और हल को व्यंजन कहते हैं। ई के बाद असमान स्वर हो, ना कि समान। समान होगा तो वो दीर्घ संधि में परिवर्तित हो जाएगा, तो ई को या हो जाएगा। इक को यहाँ यण आदेश होना है, कब? अच असमान स्वर बाद में आए तो। ऊ को वाह, री को रा, री को ला हो जाता है। उदाहरण जैसा कि आप देख भी रहे हैं, यदि धन अपि, यद्यपि, यदि में छोटी ई और अपि का ह्रस्व आ, ह्रस्व ई ह्रस्व आ, तो यहाँ ई का ह्रस्व ई का ह्रस्व ई का या हुआ, तो यद्यपि। इसमें पहचानने का सबसे बेस्ट तरीका ये है कि आप या वा रा और या वा रा ला देखें, लेकिन यहाँ आप रे धन आकृति तो लाकृति, रे धन आकृति या वा रा ला देखें। यही ला वाली आक को छोड़ करके आप तीनों उदाहरणों में देख रहे हैं, पहले आधा व्यंजन, उसके बाद या वा रा ला, जहाँ से आपका अलग होता है, जहाँ से आप विच्छेद कर सकते हैं वहाँ आपको जैसे यद्यपि, यद्यपि मध्वरि पित्रादेश, तो यहाँ देखिए यदि में ह्रस्व ई और बाद में ह्रस्व आ, यद्यपि, यदि धन अपि, तो यहाँ छोटी ई ह्रस्व ई का या हो रहा है, तो यद्यपि। ये दूसरे उदाहरण में आप देख रहे हैं मधु धन अरि, तो मधु में ह्रस्व उ है और आगे आप ह्रस्व आ देख रहे हैं। जब ह्रस्व उ के बाद ह्रस्व आ आएगा तो आप पढ़ रहे हैं इक का यण में यण आदेश होने पर उ का वाह, तो देखिए मध्वरि, आधा धा है उसके बाद वाह है। आपको मैंने बताया भी या वा रा ला, अगर तीन ये चार वर्ण आते हैं तो आप आंख मूंद करके आधे व्यंजन के बाद यदि या वा रा ला आता है तो आप आंख मूंद करके यण संधि मार दीजिए। तीसरा आप उदाहरण देखिए, पितृधन आदेश, पित्रादेश, पितृधन आदेश। यहाँ आप री देख रहे हैं, री को रा बन रहा है, पित्रादेश, पितृधन आदेश। री धन आकृति, यहाँ आप देख रहे हैं ला, तो री का ला हो जा रहा है, री धन आकृति, लाकृति। यण संधि देखने के बाद हम दूसरे स्लाइड में ही दूसरी संधि देख रहे हैं, अयादि संधि। अयादि संधि का सूत्र है एचो अय वायावह। आपने देखा एच का, एच का, एच, एच में चार वर्ण आते हैं, ए, ओ, ऐ और औ। अब इन्हीं का क्रम से क्या हो रहा है, ए का ऐ, सूत्र में ही आपको दिख रहा है, एच आई औ आय आओ। चार में देखिए एच के बाद ही आप ये अवग्रह का चिन्ह है, उसके बाद ऐ औ आय और आओ। तो एच के बाद में ए का ऐ होगा और ओ का औ होगा, ऐ का आय होगा, औ का आओ होगा। आप सूत्र से ही पहचान जाएंगे कि कौन सा वर्ण क्या होगा। एच प्रत्याहार क्रम से ए ओ ऐ औ आता है, सूत्र में ही बता दिया है ए का ऐ, ओ का औ, ऐ का आय, औ का आओ। लेकिन कब, प्रश्न ये उठता है कब ए का ऐ, ओ का औ, ऐ का आओ, आय, औ का आओ, कब? तब जब अच, अच अर्थात स्वर। अब इसमें चाहे समान स्वर हो चाहे असमान स्वर। अयन में आपने देखा असमान स्वर आए, नहीं तो वो दीर्घ हो जाएगा। लेकिन तीसरी महत्वपूर्ण संधि है गुण संधि। गुण संधि का सूत्र है आद गुणा, जबकि गुण का संज्ञा सूत्र है अदेण गुणा। आद के बाद यदि आत के बाद अच प्रत्याहार आए तो गुण हो जाता है। प्रश्न उठता है कि गुण क्या है, गुण संज्ञा किसका है, तो अदेण गुण है जिसमें चार वर्ण आते हैं, ए ओ अर और अल। एक चीज और भी है, यहाँ आ के बाद ई आए तो दोनों का ए होगा, आ के बाद उ आए तो दोनों का ओ होगा, ह्रस्व या दीर्घ आ के बाद री आए तो दोनों का अर होगा, और आ के बाद री आए तो दोनों के स्थान पे अल होगा। आ के बाद ई आए तो ए, आ के बाद उ आए तो ओ, आ के बाद री आए तो अर, आ के बाद री आए तो अल। अब उदाहरण देखते हैं। रमा धन ईश रमेश, हित धन उपदेशा हितोपदेशा, देवधन ऋषि देवर्षि, देवर्षि आर आ रहा है, आर आ रहा है, आर आ रहा है, देवर्षि, तव धन लृकारा तवलकारा। अब हम आते हैं चौथी संधि पर, वृद्धि संधि, जिसका सूत्र है वृद्धि रेच, जबकि वृद्धि संज्ञा सूत्र है वृद्धि रादैच। अब वृद्धि रेच के अनुसार आत के बाद यदि आत अर्थात दीर्घ आ या ह्रस्व आ के बाद एच प्रत्याहार, एच में दो ही प्रत्याहार, दो ही वर्ण आते हैं, ए ऐ ओ औ, चार वर्ण आते हैं, ए ऐ ओ औ। यहाँ आ के बाद यदि ए ऐ आता है तो ऐ हो जाता है, आ या आ के बाद ओ या औ आता है तो औ हो जाता है। वृद्धि संधि में आपको देखने को मिलेगा यदि ऐ की मात्रा लगी हो या औ की मात्रा लगी हो तो आपकी वृद्धि संधि होगी। आंख मूंद करके आप वही ऑप्शन को सही मारिएगा। सदा धन एव सदैव, महाधन ऐश्वर्य महेश्वर्य, जल धन ओघा जलौघा, महाधन औषधि महौषधि। एक चीज और, यहाँ जल के बाद ओघ होगा कि औघ होगा, महा के बाद औषधि होगा कि औषधि होगा, ये आपको प्रैक्टिस से आएगा। जितना आप उदाहरण इसको लगाएंगे वहाँ से आपको क्लियर होगा। लेकिन यहाँ जो शब्द देखने के बाद आप ऐ औ की मात्रा दिखती है तो आप उसको वृद्धि संधि में मार लीजिएगा। अब हम पांचवी महत्वपूर्ण संधि आते हैं, दीर्घ संधि। इसका अका सूत्र है अका सवर्णे दीर्घा। अक प्रत्याहार के बाद यदि अक प्रत्याहार अर्थात समान स्वर आता है, सवर्ण स्वर आता है तो दीर्घ हो जाता है। अक के बाद अक आए तो दीर्घ हो जाता है। आ या बड़ा आ के बाद आ या बड़ा आता है तो बड़ा आ हो जाएगा। ई या बड़ी ई के बाद ई या बड़ी ई आती है तो बड़ी ई हो जाएगी। ह्रस्व या दीर्घ ऊ के बाद ह्रस्व या दीर्घ ऊ आता है तो दीर्घ ऊ हो जाएगा। री या बड़ी री के बाद री या बड़ी री आती है तो बड़ी री हो जाएगी। आप उदाहरण देखिए, हिमधन आलया हिमालया, रविधन इंद्र रवींद्र, भानुधन उदय भानुदय। धन के पहले भी ऊ आ रहा है, धन के बाद भी आ रहा है ऊ, तो दोनों के साथ भानुदय। मातृधन ऋणम मातृणम। आपको देखने को मिलेगा कि ऋकारांत शब्दों में चाहे वो पुल्लिंग हो, चाहे स्त्रीलिंग हो, चाहे नपुंसकलिंग, द्वितीया बहुवचन और षष्ठी बहुवचन में आपको जैसे मातृ शब्द का है तो यहाँ मातृणम या द्वितीया बहुवचन है, मातृणाम षष्ठी बहुवचन है, पिता पितर पितृन तृतीय द्वितीय बहुवचन है। पितृणाम षष्ठी बहुवचन है। आपको यही दो रूप में आपको देखने को मिलेगा, द्वितीय बहुवचन के ऋकारांत द्वितीय और सप्तमी बहुवचन में, षष्ठी बहुवचन में। आप आ जाइए छठवीं संधि और सातवीं संधि, दोनों को एक साथ पहले समझ लेते हैं। पूर्व रूप संधि, पररूप संधि। इसमें पूर्व रूप पररूप क्यों पड़ा, ये बात है क्योंकि बाद वाला पहले का रूप धारण करता है, इसीलिए पहले का अस्तित्व बना रहता है, इसीलिए इसको पूर्व रूप संधि कहते हैं। जबकि पर रूप में क्या होता है, पहला वाला बाद का रूप धारण कर लेता है, इसलिए पररूप संधि है। पूर्व रूप संधि का आप जब सूत्र पढ़ेंगे तो उसमें पूर्व रूप शामिल नहीं है, लेकिन पररूप का सूत्र, संधि का सूत्र पढ़ेंगे तो उसमें पररूप संधि शामिल है। जैसे पररूप संधि का उदाहरण क्या, सूत्र क्या है, एण परिरूपम, और पूर्व रूप संधि का सूत्र है एण पदांतः दधि। एण के बाद, एण में दो वर्ण आते हैं, ए और ओ के बाद यदि ह्रस्व आ आता है तो पूर्व रूप हो जाता है, पूर्व रूप हो जाता है अर्थात ए ओ बना रहता है, ए ओ ही हो जाता है। लेकिन आ का भी अस्तित्व कायम रखना है, आ का अस्तित्व कायम रखने के लिए अवग्रह का चिन्ह लगा देते हैं। ए के बाद ह्रस्व आता है तो पूर्व रूप आ का पूर्व रूप हो जाता है, और ओ के बाद यदि ह्रस्व आता है तो ओ, ओ का, ओ का पूर्व, आ का पूर्व रूप ओ हो जाता है। हरे धन और हरेव, विष्णु धन और विष्णु। अब पररूप संधि में आते हैं। पररूप का जैसे कि हमने सूत्र बताया है एण परिरूपम, तो अवर्णांत उपसर्ग अर्थात चार उपसर्ग आप देखने को, बाईस उपसर्गों में चार उपसर्ग देखने को मिलते हैं जिसमें अक आ से अंत होता है। तो अवर्णांत उपसर्ग के बाद एण आदि धातु आते हैं, धातु आने चाहिए, अंतर देख लिए, ए ओ से प्रारंभ होने वाले धातु आने चाहिए, तब पर रूप अर्थात बाद वाला रूप धारण करता है। जैसे प्रधन एजते तो प्रेजते, उपधन ओषधि उपोषधि, ये आपका पररूप संधि का उदाहरण हो गया। अब हम आते हैं आठवीं संधि, प्रकृति भाव संधि। प्लुत प्रगृहा अचिनित्यम, जिसका प्लुत प्रगृहा अचिनित्य वास्तव में यह संधि का प्रकार न होकर के स्वर संधि का अपवाद, जैसा कि उपरोक्त हमने सातों संधियां पढ़ी उसका अपवाद है। अर्थात यहाँ स्वर संधि के तो सारे शर्तें मौजूद होती हैं, स्वर संधि होना चाहिए, लेकिन स्वर संधि ना होकर के ज्यों का त्यों बना रहता है शब्द, इसी को कहते हैं प्रकृति भाव। प्लुत, प्लुत अर्थात त्रिमात्रा स्वर के बाद यदि आकार आता है, त्रिमात्रा स्वर के बाद यदि आकार आता है, अचाता है, तो उस उसका जो है प्रकृति भाव बना रहे। जैसे आगच्छ कृष्णा, आकस, आगच्छ कृष्णा, कृष्णा अत्र गौश्चरति, आगच्छ कृष्णात्र, कृष्णा अत्र गौश्चरति। कृष्णा चूंकि प्लुत स्वर है के बाद आया है तो इसका दीर्घ दीर्घ संधि ना होकर के वैसे ही बना रहा। अब हम आते हैं प्रगृहा। प्रगृहा संज्ञा सूत्र में जब आप पढ़ते हैं तो द्विवचनांत ईत कार उकार ईत ऊत एत, जैसे रूप चलता है हरि हरि हरया, विष्णु विष्णु विष्णुवह, फलम फले फलानिया, गंगा गंगे गंगान। तो ऐसे ही यदि हरि के बाद आ चाहता है तो प्रकृति भाव, इसमें स्वर संधि नहीं होती है, इसमें कोई संधि नहीं होती, कोई स्वर संधि नहीं होती, बल्कि वैसे ही बना हरि धन एतौ हरि एतौ, विष्णु धन इमौ विष्णु इमौ, गंगा धन गंगे धन अमु गंगे अमु। क्यों? आप समझ लीजिए, यहाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ द्विवचनांत है, ई हरि, विष्णु विष्णु विष्णुवाह, गंगा गंगे गंगा। इसके बाद यदि कोई अच स्वर आता है तो यहाँ संधि नहीं होगी, तो नहीं होगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। शीघ्र ही नए विषय के साथ मिलते हैं। महादेवाय नमो नमः।